हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर सेकंड, जिस चैप्टर का नाम है customizing and embedding multimedia components in web pages. तो वेब पेजेस के अंदर हम मल्टीमीडिया कंपोनेंट्स को कैसे कस्टमाइज़ करते हैं और कैसे एम्बेड करते हैं, इन चीज़ों के बारे में हम यहाँ पर पूरी जानकारी लेंगे। तो सबसे पहले हमें देखते हैं कि इस चैप्टर के अंदर हमें पढ़ना क्या है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आपसे डिस्कस करूँगा कि भाई मल्टीमीडिया है क्या, फॉर्मेट्स कौन से होते हैं, फिर अलग-अलग काइंड्स ऑफ मीडिया जो हमारे मल्टीमीडिया में इस्तेमाल हो रहे हैं, ठीक है, और उनको देखेंगे वो कंबाइन कैसे होते हैं, उनके फॉर्मेट्स के बारे में हम जानेंगे, मल्टीमीडिया के फॉर्मेट्स कौन कौन से होते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर आपसे डिस्कस करूँगा मल्टीमीडिया जैसे अलग-अलग जो मेथड्स जो होते हैं हमारे एक तरीके से डिफाइन करने के, इमेजेस हो गया, वीडियो हो गया, फ्लैश हो गया, वेब पेजेस पे आप देखते हैं तो कैसे कैसे उनके अलग मेथड्स हम जानेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ इंट्रोडक्शन की तरफ। तो यहाँ पर मैं आपसे सबसे पहले डिस्कस करूँगा कि भाई मल्टीमीडिया है क्या, ठीक है। तो यहाँ पर एक डेफिनेशन दे रखी है, मैं आपको यहाँ पर मेन मेन कंसेप्ट्स मैं आपको समझाऊंगा, मेन मेन पॉइंट्स जो आप नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। Multimedia is many things rolled into one. Multimedia क्या हो गया, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो एक में रोल हो जाती हैं। अब उसमें इमेजेस भी आ गया, उसमें आपकी साउंड भी आ गई, उसमें आपकी पिक्चर्स भी आ गई, वीडियोस भी आ गया, ग्राफिक्स भी आ गया, तो वो सारे का सारा क्या है हमारा मल्टीमीडिया, ठीक। तो आ, जो भी हम चीज़ें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, ठीक है, वीडियो गेम्स में, फ़ोन्स में, फ़ोन ऐप्स में, वो सारे का सारा है क्या, एक तरीके से क्या है, मल्टीमीडिया है। We are drawn into multimedia at every run whether we like it or not. आज के टाइम पे हमें मल्टीमीडिया हर जगह देखने को मिलता है, ठीक है, चाहे कुछ चीज़ें हम उनको पसंद करें या कुछ चीज़ें हमें पसंद ना हो। Multimedia has become an inevitable part of any presentation. किसी भी प्रेजेंटेशन का मल्टीमीडिया क्या बन चुका है, एक इनएविटेबल पार्ट बन चुका है। सबसे एक तरीके से अगर देखा जाए, जब भी हम कोई प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, ठीक है, उसमें सिर्फ टेक्स्ट ही लिखा हुआ है, कोई पिक्चर नहीं है, कोई उसमें एनिमेशन क्रिएट नहीं कर रखा, कोई ट्रांजैक्शन नहीं है, तो उस प्रेजेंटेशन का भी कोई मतलब नहीं होता, ठीक है। It has found a variety of application right from entertainment to education. तो इसमें काफ़ी सारी हमें एप्लीकेशन देखने को मिलती है, एक इंटरटेनमेंट से लेकर एक एजुकेशन तक, ठीक है। पढ़ाई जब भी हम पढ़ते हैं तो उसमें भी मल्टीमीडिया की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर हमें कोई कंटेंट बिल्कुल रफली रफली सा मिले तो उसमें पढ़ने में भी मज़ा नहीं आता, ठीक है, जब हम इंटरनेट पे कोई चीज़ पढ़ रहे होते हैं।
तो एक तरीके से वो सारे का सारा क्या है यहाँ पर? Multimedia. Multimedia is the media that uses multiple forms of information content and information processing. ठीक है, जैसे कि इसमें टेक्स्ट है, ऑडियो है, ग्राफिक है, एनिमेशन, वीडियो, ये सारे का सारा क्या है? मल्टीमीडिया है। अब मल्टीमीडिया एक ऐसा मीडिया बताया गया है जिसमें हमारे मल्टीपल फॉर्म्स होते हैं इंफॉर्मेशन कंटेंट के, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग के, टेक्स्ट, ऑडियो, ग्राफिक्स, एनिमेशन। अब बात करेंगे कि मल्टीमीडिया की जो रिच मीडिया हम इसको जिसको बोलते हैं, उसमें रिक्वायरमेंट हमें क्या-क्या चाहिए। तो यहाँ पर हमें एक तरीके से हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट, कंप्यूटर सिस्टम चाहिए। अगर मैं सॉफ्टवेयर की बात करूँ, एक simple web pages does not required any software, तो एक तरीके से एक सिंपल वेब पेजेस चाहिए, ठीक है, जिसमें हम एक तरीके से मल्टीमीडिया हम उसमें इंसर्ट कर सकें। ठीक, उसके बाद हमारा टॉपिक आता है customizing and embedding multimedia component in web pages. तो यहाँ से हम अपनी शुरुआत करेंगे कि कैसे मुझे एक तरीके से वेब पेजेस में मल्टीमीडिया को कैसे एम्बेड करना है, कैसे कस्टमाइज़ करना है। तो मल्टीमीडिया हमारे पास बहुत सारे अलग-अलग फॉर्मेट्स में हमें देखने को मिलता है, और जो भी चीज़ें हम देख रहे हैं या सुन रहे हैं, ठीक है, वो सारे के सारे हमारे एक तरीके से मल्टीमीडिया ही हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको इस नीचे हमें कुछ एग्जांपल्स भी हमें नोट देखने को मिलते हैं, जैसे कि हमारा पिक्चर हो गया, म्यूज़िक हो गया, साउंड हो गया, वीडियो हो गया, रिकॉर्ड्स हो गया, फिल्म्स हो गए, एनिमेशंस हो गए, ये सारे के सारे क्या हैं, pictures, music, sound, video, records, ये सारे के सारे क्या हैं, एक तरीके से मल्टीमीडिया के फॉर्मेट्स हैं, जो जो चीज़ें हमें उसमें इंसर्ट करनी पड़ती हैं। Modern web pages have often embedded multimedia elements and modern browsers have support for various multimedia formats. तो भाई सिंपल सी बात है, आज के टाइम पे जितने भी मॉडर्न वेब पेजेस हैं, ठीक है, पहले क्या होते थे कि जो हमारे वेब पेजेस होते काफ़ी नॉर्मल से होते थे, ठीक, जैसे H T M L language में बन गया, फिर हम एक तरीके से C S S cascading style sheet हम काम करते हैं, फिर हम जावा स्क्रिप्ट पे आते हैं, उसमें हम काफ़ी इमेजेस पुटअप करते हैं। तो आजकल के टाइम पे है जो हमारे मॉडर्न वेब पेजेस है तो उसके अंदर क्या होते हैं, हमारे एम्बेडेड मल्टीमीडिया एलिमेंट्स होते हैं, और जो मेरे मॉडर्न ब्राउजर्स होते हैं और वही उन्हीं मल्टीमीडिया फॉर्मेट्स को सपोर्ट भी करते हैं। मल्टीमीडिया एलिमेंट्स जैसे कि हमारा साउंड और वीडियो, वो किस में स्टोर होते हैं, हमारे मीडिया फाइल्स में स्टोर होते हैं। ठीक है, तो अगर मैं एक मोस्ट कॉमन आपको एक एग्जांपल दूँ, अगर मैं एक फाइल एक्सटेंशन की यहाँ पर बात कर रहा हूँ, अगर मैं एक ब्राउज़र की बात लेकर हूँ, अगर मैं ब्राउज़र को देखना चाहता हूँ तो उसका फाइल एक्सटेंशन क्या होता है एक तरीके से, ठीक है, वो हमारा हो गया dot S T M L and dot S T M L. तो ये किसका एक्सटेंशन हो गया हमारा एक तरीके से ब्राउज़र का।
तो हमारा वो एच टी एम एल फ़ाइल का एक्सटेंशन हो गया, ठीक है। और अगर मैं किसी एक्स एम एल एक्सटेंशन की बात करूँ, एक एक्स एम एल फ़ाइल को इंडिकेट करते हैं। और एक सी एस एस की बात करूँ तो एक वो स्टाइल शीट की फ़ाइल को इंडिकेट कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमारे पास अलग अलग फॉर्मेट्स होते हैं। पिक्चर्स के फॉर्मेट की बात करूँ, हमारा जिफ में होता है, ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट हो गया, पी एन जी, ठीक है, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफ ग्राफिक हो गया हमारा एक तरीके से, J P G joint picture group हो गया। तो हमारे इसमें क्या है, ये सारे मल्टीमीडिया के फॉर्मेट्स होते हैं यहाँ पर। उसके बाद ये कह रहा है multimedia files also have their own formats with different extensions like dot S W F, dot wave, dot M P three, M P four, काफ़ी अलग अलग इसमें फॉर्मेट्स होते हैं मल्टीमीडिया के, ठीक है। इनके अपने खुद के इनके फॉर्मेट्स होते हैं। फॉर्मेट्स के यहाँ पर आपको नाम दे रखी हैं, एक एक करके मैं आपको ये नाम बता रहा हूँ दोबारा से, dot F W F, dot wave, dot M P three, dot M P four, ठीक। उसके आगे हम डिस्कस करेंगे कि वेब पेजेस पर जब हम मल्टीमीडिया को इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके क्या एडवांटेजेस हैं, उसके क्या डिसएडवांटेजेस हैं, ठीक। तो अगर मैं एक Mosaic web browser, Mosaic web browser हमारा एक तरीके से सबसे पहला वेब ब्राउज़र था। Since the introduction 1993, web designer have added multimedia elements to web pages. तो उन्होंने वेब डिज़ाइनर्स जो थे उन्होंने मल्टीमीडिया एलिमेंट्स पुट करे वेब पेजेस के मतलब। Was started as a simple addition to a few images, expanded to include different types of multimedia and impressive environment. तो एक तरीके से क्या हो गया, जब हमने उसमें एडिशन इमेजेस के एडिशन करते रहे तो एक तरीके से इम्प्रेसिव इन्वायरमेंट हमें मिला, ठीक। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँगा एक तरीके से इसके एडवांटेजेस के बारे में, तो यहाँ पर मैं अगर मैं आपको एडवांटेजेस की तरफ लेके चलूँ तो एडवांटेज की तरफ हम यहाँ पर चलते हैं। थोड़ा और इसको नीचे कर लेता हूँ आपको प्रॉपर तरीके से। तो यहाँ पर इसके ग्रेटर इमर्जन, पहला एडवांटेजेस आता है। ग्रेटर इमर्जन क्या होता है कि जब भी हम कोई मल्टीमीडिया एलिमेंट्स वेब पेजेस में ऐड करते हैं तो एक व्यूअर के लिए काफ़ी आसान हो जाता है चीज़ों को देखना, ठीक। अगर मान लो काफ़ी सारा टेक्स्ट है, मुझे हर चीज़ पढ़नी पड़ेगी, बट अगर मुझे इसकी प्रॉपर एक इमेज दिखाई दे जाए तो मैं उस पर मेरे लिए काफ़ी आसान हो जाता है कि जो एक व्यूअर को चाहिए। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, मैं एक वेब पेजेस पे जा रहा हूँ, वेब पेजेस में मैंने यूट्यूब खोला, यूट्यूब में मैंने अपना सर्च करा और मुझे एक प्रॉपर एक तरीके से मुझे किसी पर्टिकुलर क्लास के बारे में देखना तो वहाँ पर एक इमेज पोर्ट होगी तो वो मेरे लिए काफ़ी आसान हो जाएगा वहाँ पर उसको देखना, ठीक। While video is the most popular multimedia addition, sites also add audio, interactive content to attract and hold the attention of the viewers. तो एक अटेंशन को होल्ड करने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है, एक अच्छा कंटेंट डालने के लिए। नेक्स्ट आता है enhanced page ranking for SEO. तो यहाँ पर हमें एसईओ के लिए भी अपनी पेज रैंकिंग को बढ़ाना चाहिए।
While the value of multimedia remains controversial in the search engine optimization world, survey conducted by the Forrester Research indicate that video content done correctly it is major benefit to a site overall SEO strategy. तो एक तरीके से हमें ऑप्टिमाइजेशन का भी काफ़ी ख्याल रखना चाहिए। जब भी हम कोई साइट में कोई मल्टीमीडिया इनपुट करने हैं तो ऑप्टिमाइजेशन होना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। ठीक है, तो यहाँ पर एक तरीके से सर्च इंजन को ऑप्टिमाइजेशन करना भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है यहाँ पर। The company discovered in 2010 that websites with video were 53 times more likely than text-based website in appear on the first page of search engine result. तो सिंपल सी बात है, अगर एक नॉर्मल पेज की बात करूँ और एक मल्टीमीडिया वाली पेज की बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा मोस्ट ज़्यादा इंटरेक्टिव इंटरेक्टिव हमें दिखती है। <coughs> और उसके लिए सॉरी तो उसके लिए हमें अपने पेज रैंकिंग को भी बढ़ाना चाहिए। बेटर ब्रांडिंग बेटर ब्रांडिंग की अगर बात मैं बात करूँ तो मैं आपसे तो while H T M L five text based sites are most elaborate that websites of the past they are still limited in many ways. तो एक बेटर ब्रांडिंग भी बहुत ज़रूरी होनी चाहिए। जैसे जैसे टाइम टू टाइम चीज़ें बढ़ती हैं तो हमें अपने इमेजेस, अपने ग्राफिक्स, अपने फॉर्मेट्स को भी, उनको भी बढ़ाना चाहिए। Clear? It is hard to represent a brand image without including audio और वीडियो कंटेंट टू सपोर्ट it. तो काफ़ी ज़्यादा मैंने मान लो इमेज डाल दी बट उस इमेज को मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है मुझे अपनी ब्रांडिंग बढ़ाने के लिए। उसमें ऑडियो भी आ रही है, वीडियो भी दिखाई दे रही है, ठीक है। तो ये इसके एडवांटेजेस हैं। अब बात करते हैं कुछ डिसएडवांटेजेस के बारे में। तो अगर मैं यहाँ पर डिसएडवांटेज के बारे में बात करूँ तो पहला आता है potential damage to search engine ranking, ठीक है। तो ऐसा भी नहीं कह सकते कि while video content can help a site with search engine, images that are not handled correctly can damage a site ranking. तो भाई ये भी थोड़ा ये रहता है कि भाई मैंने इमेजेस इमेजेस ही डाल दी है बट उसमें कोई ऐसा कंटेंट नहीं है कि जो एक तरीके से उन चीज़ों के बारे में कोई वीडियो कंटेंट <coughs> ना हो। तो भाई वीडियो कंटेंट भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है एक साइट के लिए, ठीक है। Site lacking links can automated spider program can follow and up become ignored by search engine. तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आ, आपकी कोई पर्टिकुलर वेबसाइट है बट उसमें आपने कुछ आ, कोई चेंजेस नहीं कर रहे हो, तो कभी-कभी क्या होता है वो लैक लैकिंग पे भी चली जाती है। दूसरा होता है लोडिंग टाइम। लोडिंग टाइम क्या होता है कि इसके लिए सबसे ज़रूरी होता है इंटरनेट। अगर आपका इंटरनेट की स्पीड फास्ट है तो आपका लोड टाइम भी फास्ट होगा, बट आपकी इंटरनेट की स्पीड स्लो है तो आपकी जो पेजेस हैं वो लोड होने में टाइम लगेगा। कभी-कभी ऐसा होता है लोड होता ही नहीं है, ठीक है, बार-बार उसको लोड करना पड़ता है।
While the days of measuring pages and load times on a slow dial up modem are over, ठीक है। थर्ड आता है आपका एक तरीके से कंपैटिबिलिटी। कंपैटिबिलिटी क्या होता है? Every browser can display at least some subset of H T M L. तो भैया जो मेरा एच टी एम एल का जो सबसेट है वो एटलीस्ट डिस्प्ले होना चाहिए हर एक ब्राउज़र के अंदर। Multimedia elements not as widely supported, multimedia इतने ज़्यादा सपोर्टेड नहीं होते। The best example of this in absence of Flash multimedia और एप्पल मोबाइल डिवाइसेस। <coughs> तो ऐसा भी नहीं है कि भैया जो आपके मल्टीमीडिया जो आप इंसर्ट कर रहे हो तो कंपैटिबल भी होना चाहिए कि भाई फ्लैश मल्टीमीडिया नहीं है, नहीं है तो आपके में नहीं चलेंगे। तो एक तरीके से कंपैटिबल का भी आपको ख्याल रखना चाहिए, ठीक है। तो as of the middle of the twenty twelve, दो हज़ार बारह में the devices still did not support Flash causing sites that depend upon Flash to display incorrectly on iPads और आईफोन। तो ये भी काफ़ी जगह हम देखते हैं कि कभी हमारे में फ्लैश सॉफ्टवेयर नहीं होता तो हमें मल्टीमीडिया दिखता ही नहीं है, वो लिखा रहता है इंस्टॉल फ्लैश, इंस्टॉल फ्लैश इस तरीके से। तो ये आपके डिसएडवांटेज हैं। अब हमारे पास कुछ असेसमेंट आते हैं, ठीक है, ये तो यहाँ पर आप असेसमेंट कर लीजिएगा।
और जाने से पहले अगर वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाय।